घरीबी के कारण पैदल सफर करनी को मजबूर दिल्ली से पैदल ही लखिमपूर जाने के लिए निकले तीन मासूम 550 किलोमीटर सफर पैदल ही तैकर पहुँचे लखिमपूर तूटी चपल के साहरे पूरा किया सफर किड़ा कहां से आ रहे हो तो क्या कोई रास्ते में खाना पुछा कोई नहीं तिल्ली में तो माट मिला रास्ता खाना पीना अगर बाद में नहीं मिला अधर अच्छा तो अभी अभी बहुत लंबा सफर करना आएक तो अभी बहुत लंबा सफर करना आएक मजदूर वर्ग के लोगों को अपने घर जाने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है लाकों की तादाद में मजदूर सड़कों पर अपने घर जाने के लिए निकल पड़े है ऐसी तस्वीरें तो आपने बहुत देखी होंगी लेकिन जो तस्वीर हम आपको दिखाने जा रही है दावा है ये तस्वीर आपके रॉंग्टे खड़े कर देगी दरसल लॉकडाउन के कारण काम से हाथ दो बैठे मुझीब के सामने रोजी रोटी का संकट आन पड़ा ना तो इनके पास खाने के लिए रोटी है और ना ही कोई काम इसलिए ये अपने परिवार के साथ पैदल ही अपने गाउं जाने के लिए निकल पड़े है पिटा कहां से आ रहे हो अच्छा तो क्या कोई रास्ते में खाना पूछा कोई नहीं दिली में तो माट मिला खाना पीना अगर बाद में नहीं मिला था अच्छा तो अभी अभी बहुल लंबा सफर करना है आपी दो कि अखे बमा सब्साना है मुजीब के साथ उनके तीन बच्चे भी दिली से लखिमपुर 550 किलो मीटर का सफर पैदल ही तैकरने के लिए मजबूर है एक बड़ा बेटा अपने सिर के उपर करीब 30 किलो वजन का बैग लादे चलता दिखाई दिया तो वहीं एक बच्चा अपने पिता के कंधों पर बैठा नज़र आया जबकि एक तीन साल का मासूम बच्चा मा की पीट पर लदे बैक के उपर बैठ कर सफर करते नज़र आये तो वहीं जब इन लोगों से बात की गई तो उनका कहना था कि उन्होंने पुराने दिली से जब सफर शुरू किया था तो इस दौरान दिली सरकार और दिली के रहने वाले कई लोगों ने तो उन्हें राज़ते में खाना पानी के लिए पूछा भी पांच सो पचास किलो मीटर का सफ़र तै कर लोगों को गरीबी से रूबरू कराया पंजाब केसरी टीवी के लिए लखिमपूर खीरी से शारिख खान की रिपोर्ट